हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आप सभी को स्वागत है। आज हम लेके आए हैं और एक village house का प्लान, जिस घर को गांव के हिसाब से बनाया गया है, जो 25 बाई 39 स्क्वायर फीट एरिया में बनाया हुआ एक शानदार घर है, जिस घर के 3 bedroom है और घर के फ्रंट साइड और बैक साइड में भी बारांदा दिया गया है। दोस्तों, आज हम घर के ड्राइंग, रूमों के प्लानिंग और घर के सभी पार्ट्स के मेजरमेंट के बारे में चर्चा करेंगे और घर के बारे में डिटेल्स में जाने के लिए देखते रहिए danku's plan. दोस्तों, इस village house के 16 कुलम दिया गया है, जहां 13 कुलम स्क्वायर शेप में और 3 कुलम राउंड शेप में है। स्क्वायर शेप का कुलमों के साइज 9 इंच बाई 9 इंच और राउंड शेप का कुलम 4 इंच रेडियस में है। राउंड शेप का कुलम स्पेशली घर के बारांदा के लिए डिजाइन किया गया है। घर के प्लिंथ हाइट है 2 फीट, जो आप लोग घर के फाउंडेशन को देख के चेंज भी कर सकते हैं। और घर के प्लिंथ वॉल ब्रिक का बनाया गया है। प्लिंथ लेवल में घर के टाई बीम के साइज है 9 इंच बाई 6 इंच। दोस्तों, सुपर स्ट्रक्चर में एक village house के लिए ब्रिक वॉल का थिकनेस 5 इंच दे सकते हैं। घर के प्लेन में 9 डोर्स है। घर के बाथरूम का डोर ब्राउन कलर में है और रूमों के लिए बाकी सभी डोर्स येलो और ग्रीन कलर में दिया गया है। प्लेन में सभी डोर्स के साइज है 3 feet 4 inch by 7 feet 2 inch. Bathroom के डोर्स के अलावा घर के सभी डोर्स ग्लास से डिजाइन किया गया है और village house के प्लेन में 9 विंडोज भी दिया गया है। सभी विंडोज के साइज है 4 feet 2 inch by 3 feet 8 inch, जो प्लेन में रेड कलर में है और घर के विंडोज भी ग्लास से डिजाइन किया गया है। दोस्तों, हम अब जानेंगे घर के रूमों के बारे में। इस village house के 5 रूम्स है, जहां 3 bedroom, हॉल रूम, किचन और एक बाथरूम दिया गया है। घर के इस जगह पर एक बेडरूम है, जिसके साइज है 12 बाई 13 स्क्वायर फीट, जिस रूम में फ्रंट साइड के इस डोर से रूमों के अंदर जा सकते हैं और इस डोर से आप लोग घर के हॉल रूम में जा सकते हैं। बेडरूम के लिए 2 विंडोज दिया गया है। इस बेडरूम के बगल में घर के और एक बेडरूम है, जिस रूम के साइज भी 12 बाई 13 स्क्वायर फीट। इस बेडरूम के लिए 2 डोर्स और 2 विंडोज दिया गया है। बैक साइड में इस जगह पर घर के और एक बेडरूम है, जिस रूम में आप लोग इन दो दरवाजे से रूमों के अंदर जा सकते हैं। इस बेडरूम के लिए भी 2 विंडोज दिया गया है। दोस्तों, इस बेडरूम के साइज है 13 by 13 square feet. Front side में घर के kitchen room दिया गया है। घर के kitchen room के साइज है 8 by 7 square feet. Kitchen room में जाने के लिए इस डोर को दिया गया है, जहां आप लोग हॉल रूम से होते हुए जा सकते हैं और kitchen room के लिए 2 विंडोज है। और इस जगह पर है घर के हॉल रूम, जो 13 by 13 square feet area पर बनाया गया है, जहां आप लोग ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर के लिए एक डाइनिंग टेबल सेट कर सकते हैं। हॉल रूम में जाने के लिए बहुत सारे डोर है और फ्रंट साइड के इस डोर से आप लोग डायरेक्ट हॉल रूम में जा सकते हैं। घर के हॉल रूम के लिए 1 विंडो दिया गया है। घर के बाथरूम घर के हॉल रूम और इस बेडरूम के बीच में स्थित है। बाथरूम के साइज है 8 बाई 6 स्क्वायर फीट, जहां टॉयलेट रूम अटैच है। बाथरूम में जाने के लिए प्लेन में इस डोर को दिया गया है और बाथरूम के बैक साइड में एक छोटा सा हॉल दिया गया है, जहां से बाथरूम के स्मेल बाहर निकलता है, जिसके साइज आप लोग 14 इंच बाई 10 इंच दे सकते हैं।
और दोस्तों, इस Village house के दो बारांदा है। फ्रंट साइड के इस बारांदा के साइज है 17 बाई 7 स्क्वायर फीट और बैक साइड के बारांदा के साइज है 12 बाई 6 स्क्वायर फीट और दोनों साइड के बारांदा रेलिंगों से डिजाइन किया गया है, जहां रेलिंगों के हाइट दो फीट टेन इंच रखा गया है। दोस्तों, घर के फ्रंट साइड में स्टेयर्स और बैक साइड में भी स्टेयर्स दिया गया है, जो सेम साइज का है और दोनों साइड के stair six by five square feet area पर बनाया गया है, जहां रेलिंग भी लगाया गया है। घर के छज्जा आरसीसी का है, जो लिंटेल बीम में सभी विंडोज का ऊपर डिजाइन किया गया है। घर के लिंटेल बीम के size six inch by six inch दे सकते हैं और घर के वेंटिलेटर के size 18 inch by 12 inch दिया गया है, जो ग्लास से डिजाइन किया हुआ वुडन वेंटिलेटर है। और फ्रंट साइड के इन दो जगह पर भी वेंटिलेटर्स लगाया गया है और घर के फ्रंट साइड और बैक साइड की इन जगहों पर टिम्बर का यूज किया गया है। और Village house के रूप के थ्री पार्ट्स है, जो दिखने में बहुत ही शानदार और खूबसूरत है।